good morning students you all are welcome in nrps school online classes as you know your online study has started हम जो है class second के English grammar का first chapter पड़ रहे थे जिसमें हमने alphabets के बारे में देख लिया कि alphabets क्या होते है alphabets को कैसे लिखा जाता है printing letter कौन से होते है कर्सिव writing कौन से होती है alphabet किसको कहेंगे alphabet जो है अंगरे जी वानमाला के 26 letter है उसको हम alphabet कहेंगे उन alphabet को जो है दो बागों में बाटा गया है कौन कौन से capital और small letter और दोनो capital letter और small letter को दो दो तरीके से लिखा जाता है तो printing letter printing writing और एक क्या होगा कर्सिव राइटिंग कर्सिव राइटिंग लिखने के लिए हम काम मिले थे printing जो होती है आपके capital letters वो आपके books वगेरा जो छपती है उसके अंदर जो लिखा हुआ आता है उसको हम printing letters कहते हैं और उसमें हमने small letter और capital letter दोनों देख लिए थे फिर आया आपके वोवल्स के बारे में तो वोवल्स भी आपको बता दिये वोवल्स कितने होते हैं 5 होते हैं और consonant कितने होते हैं 21 होते हैं और उसके बार में हमने देख लिया था कि वोवल्स कौन से हैं A, E, I, O, and U फिर हमने consonant भी देखा था, consonant कौन कौन से होते हैं English alphabet में जो है आपके 26 letter होते हैं उसमें आपके जो 5 वोवल्स निकाल देंगे और उसके बाद में जो 21 बसता है 21 जो letter बसते हैं वो हमारे consonant हो गए जिसे B, C, D, F, G, H, I, J सौरी, I नहीं आएगा, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, and Z आपके A, E, I, O, U नहीं आएगे उसमें बाकी जो बच्चा है वो सारे क्या हैं, consonants हैं उसके बाद में हमने देखा था capital letters को लिखना तो capital letter को लिखना भी बताया है आपको अगर किसी का भी नाम हो जिसे अंजली है, राहूल है, कोई भी नाम हो चाहे वो word के sentence के बीच में आ रहा हो, चाहे sentence के first आ रहा हो, चाहे sentence के last में आ रहा हो तो उसका हर sentence का पहला letter भी क्या होगा, capital होगा, और हमने देखा था days name, this is Sunday, Monday, Tuesday और English, sorry, month's name देखे थे हमने, month name, January, February, March, April ये जो है, पूरे, उसका भी अगर नाम आ जाता है, कहीं पे भी मन्त का नेम भी, तो हमें उसका भी first letter किसमें लिखना है, capital लिखना है, परवत हो कोई भी, कोई भी नदिया हो, कोई भी बुक का नाम हो, कोई भी जो है, आपके, देश का नाम हो, उन सब का नाम क्या होगा, first letter, capital से लिखा जाएगा, फिर हमने रेखा था sentence के बारे में, sentence की परिभाशे आपके सबसे last में लिखी हुई है, तो जो है आपके letter, letter सबसे छोटी काई बताई, मैंने जैसे A है, वो letter है, B है, letter है, C letter है, अब इन letter को मिलाके, हम अगर कोई word बनाते हैं, तो उसको हम word कहेंगे, क्या कहेंगे, word कहेंगे, जैसे मैंने यह लिखा, D, letter है, O, letter है, and G भी क्या है, letter है, अब इन तीनों को मिलाके, मैंने एक word बनाया, D, O, G, dog, ठीक है, आर्थ निकल रहा है, इसका dog means, कुता, तो इसका आर्थ निकल रहा है, औ लेटर से मिलके, तो लेटर से मिलके हम क्या बनाते हैं, word बनाते हैं, और word से मिलके है, जैसे, dog is barking, तो यह भी word है, यह भी letter से मिलके है, यह भी word है, word है, word है, word है, तीनों word है, इन तीनों word से मिलकर हमने क्या बनाया है, एक sentence बनाया है, और उस sentence का अर्थ भी निकलना hiking तो कुत्ता जो है बोक रहा है आया समझ वे sentence का मतलब भी group of letter तो हम क्या कहेंगे word गुरूप ौफ वर्ड कॉल्ड sentence यानि शब्दों के समहों को तो हम sentence कहेंगे अक्षरों के समहों को हम शब्द खेंगे अब हम देख रहे थे उसके हमने tick the correct activity जो हैं आपके कर ली थी अब हम देख रहे हैं fill in the blanks with correct word आपके दियावा है options उन में से ही हम जो है इनको भरेंगे fill in the blanks with correct words पहला हमारे लिखावा है sentence he to eat toffees he लिखावा है dash to eat toffees तो हम इसको क्या करेंगे fill हाल के लिए बाद में fill करेंगे सारे sentence को पहले हम लिख लेते हैं she is here's all the has has many oxen third था ये what what Mohini is a gold fifth है आपके लिखावा that is jacket that is jacket अब हमारे पास में इधर आपकी जो है options देवे हैं कि आपको इन नहीं में से भरना है he अब क्या होगा he to eat toffees यानि कि उसको toffees खाना क्या है पसंद है तो यहां पे क्या आ जाएगा loves he loves to eat toffees उसको जो है toffees खाना बहुत पसंद है she is she is years old years old हम कब बोलते हैं जब भी हमें किसी की age बतानी हो age यानि उसकी उम्र बतानी हो तो यहां पे age के लिए हम counting use करते हैं counting में हमारे पास में क्या लिखावा है 5 तो यहां पे क्या हुजाएगा she is 5 years old sorry मैं रैड से लिखेट हूँ आपको समझ रहाता यहां लिखेंगे हम loves यहां लिखेंगे हम five यहां लिखेंगे लिखेंगे यहां लिखेंगे लिखेंगे यहां लिखेंगे यहां लिखेंगे यानि कि यह है उसकी जैकेट है हो गया हमारा next question is translate into Hindi वो देखते हैं हम हिंदी में जो हैं हमें translate करना है first है आपका लिखावा he loves to eat toffee यह जो आपके दिये में है उनी में से है he loves to eat toffees toffees यह उसे toffee यहां खाना पसंद है सेकंड हम देखेंगे मोहिनी is a good girl मोहिनी is a good girl हम यह लिखेंगे मोहिनी एक अच्छी लड़की है इंग्लिश में sentence पूरा होता है हम लास्ट में क्या लगाते है foot stop हिन्दी में sentence पूरा होता है हम क्या लगाते है लास्ट में खड़ी पाई थर्ड है आपका She is five years old क्या है गए आपे? बहे पाँच या उसकी उम्र पाँच साल है दोनों में से कुछ भी लिख सकते हूँ आप पाँच वर्ष है हम साल भी कहते हैं ये इसको और वर्ष भी कहते है फॉर्थ है हमारा दैट इस जैकेट वह है उसकी जैकेट है दैट का मितलब वह है ही इसका मितलब उसका या उसकी सोरी उसका ही होता है वह है उसकी जैकेट है जैकेट को जैकेट ही आता है हम नेक्स्ट है हमारे आपके क्वेशन हाउ मैनी लेटर्स आपको क्वेशन दिये हैं उन क्वेशन के आंसर्स लिखने हैं हम फॉर्स्ट केशन देखते हैं मैं इसे ही रेस कर रहे हूं जैके लेटर्स आपको क्वेशन देखने हाँ प्रहण ही है आपके लेटर्स आपको कर रहे हूं प्रहण है आंसर दे फॉलविंग क्रेश्चन डी है आपका पहला क्रेश्चन है यमारे बैस में दिया हुआ वो है How many letters are in alphabet? कितने होते हैं? How many letters are in alphabet? question पूछने तो हम लास्ट में क्या लगाएंगे question marks लगाएंगे तो अब हम लिखेंगे answer इसका there are twenty six alphabet second question है आपके how many kinds of letter are in English how many kinds of letter in English answer में लिखेंगे कितने kinds हैं दो कौन कौन से capital और small there are तो ताइबस और लेक्टर इन एंग्लेश फिर है हमारे थर्ड केस्टन राइस देफिनिशन ओफ वर्ड वर्ड की परिवाशा लिखनी है मैं अंसर इसका वर्ड लेक्टर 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 लेक्ट लेकि शब्द जो है लेटर की ग्रूप को कहते हैं जिससे कोई complete sense निकलता हो fourth question है आपका write the definition of sentence sentence की definition लिखनी है आंसर हो जाएगा हमारा group of letter तो वो गया word और group of word को हम sentence करेंगे sentence is a group of word word that max complete sense group of word हो लेकिन उसका क्या होना चाहिए complete sense निकलना चाहिए SW देखो आपका write alphabet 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 लिखनी है आपको a to z and learn the definition of sentence and word sentence की और word की definition याद करनी है और alphabet आपको notebook में लिखना है a to z okay आपको समझ में आया होगा thank you very much